पूरे देश में लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं, करीबन सत्तर फीसदी चुनाव अब संपूर्ण हो चुके हैं, कंप्लीट हो गए हैं और ऐसे में मल्लिकार्जुन खड़गे यानी कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष घोषणा करते हैं कि पाँच किलो नहीं बल्कि राशन कांग्रेस की तरफ से दस किलो दिया जाएगा। क्या कुछ इस पर बीजेपी का कहना है? बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता शाहनवाज हुसैन जी। आइए उनसे बात करते हैं। सर, लगता है कि जो भाजपा की स्कीम चल रही थी पाँच किलो राशन की, उसका कहीं ना कहीं प्रेशर है कांग्रेस के ऊपर कि वो इतना ज्यादा राशन अब बढ़ाना पड़ रहा है, घोषणा ऐसी करनी पड़ रही है?
देखिए, जनता को पसंद है ये स्कीम, अब कांग्रेस को भी पसंद आ गई है। कांग्रेस ने भी कबूल कर लिया है कि यही स्कीम है जो कांग्रेस की किसी भी गारंटी से बड़ी गारंटी है। तो पूरा चुनाव निकल गया है, अब चार phase निकल गए तो अब वो वादा कर रहे हैं कि 10 किलो देंगे। अभी तो वो चांद तारे भी ले आए तब भी नरेंद्र मोदी जी को रोक नहीं सकते। आएंगे मोदी, जीतेंगे मोदी, प्रधानमंत्री बनेंगे मोदी, अब की बार 400 के पार जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। मैंने पूरे देश में कैंपेन किया है, मैंने देखा है, हर जगह मोदी मोदी है।
खड़गे जी अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उन्होंने ये घोषणा की है उसमें ये भी कह रहे हैं कि भाजपा की तरफ से कहीं ना कहीं अब बहुत क्लियर नहीं बताया जा रहा है कि पाँच किलो राशन दिया भी जाएगा। उनका ये कहना है कि वो कह रहे हैं कि देखेंगे दिया जाएगा या नहीं, इस तरह के आरोप लगा रहे
नहीं, नहीं, हमने तो पहले कहा है, ये, ये स्कीम हम लोगों ने पहले ही अपने घोषणा पत्र में जब हम उसमें कह चुके हैं कि पाँच साल के लिए बढ़ाएंगे, और हम ये भी कह चुके हैं कि आयुष्मान भारत सत्तर साल की उम्र के जो लोग होंगे उन सबको इसमें कवर करेंगे। तो हमारी स्कीम जनता को सब पता है, ये पब्लिक है, ये सब जानती है। कांग्रेस कितनी कोशिश कर ले कुछ होने वाला नहीं है।
हैं। ये भी आरोप लगाया जा रहा है कि फूड सिक्योरिटी एक्ट तो कांग्रेस ही लेकर आई थी, तो भाजपा कुछ नया नहीं कर रही है। तेलंगाना में, कर्नाटका में कांग्रेस जो है वो पहले से इतना राशन बांटती आई।
फिर हमारी, हमारी इस स्कीम पर चर्चा क्यों है? क्योंकि हमारी ये स्कीम पॉपुलर है, नरेंद्र मोदी जी इसके वजह से बहुत मकबूल हैं, और कांग्रेस पार्टी तो हर चीज़ को कहती है कि हम ही लेकर आए। उनका बस चले तो वो कह देंगे धरती उन्होंने बनाई, आसमान उन्होंने बनाया, लेकिन फिर भी धरती से आसमान तक कहीं भी कांग्रेस का नामो निशान नहीं है।
शाहनवाज जी, एक और अगर हम अभी दिल्ली में हम लोग मौजूद हैं और दिल्ली की बात करें तो आम आदमी पार्टी की जो राज्यसभा सांसद हैं स्वाति मालीवाल, उनके साथ मारपीट का मामला सामने आया। जो अरविंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री के पीए हैं, उन्हीं के ऊपर आरोप लगा। इस मामले पर अब तक कोई एक्शन की जानकारी नहीं, क्या आप कुछ कहना चाहेंगे?
हमारी पार्टी ने इस पर हमारी पार्टी ने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी बात रखी है और स्वाति मालीवाल को न्याय मिलना चाहिए।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। भाजपा के वरिष्ठ नेता, जाहिर तौर पर उनका भी यही कहना है कि क्योंकि ये स्कीम पूरे भारत में भी चर्चा का विषय रही है और अब शायद कांग्रेस को भी पसंद आ गई है, इसलिए कांग्रेस की प्रेस वार्ता में इस स्कीम की चर्चा हो रही है और मुकाबला करने की कोशिश भी हो रही है। कैमरामैन धर्मेंद्र के साथ अजातिका सिंह, ABP news, दिल्ली।